इस मूवी के बारे में मैंने बहुत ज्यादा सुना था कि बहुत बढ़िया मूवी है, तो मैं कैसे मिस कर सकता था इस मूवी को। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे जय भीम मूवी के बारे में, जो तकरीबन ढाई घंटे के आसपास इसकी लेंथ है। ये सच्ची घटनाओं पर आधारित है। 1995 के अंदर तमिलनाडु में जो जनजातीय ट्राइब्स जो हैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा अत्याचार किए जा रहे थे, वहां पर उस चीज को बहुत खुलकर हमारे सामने रखा गया और इतना ज्यादा भयानक ट्रीट किया गया है हमारी जनजाति को, हम ट्राइब्स को, इतना मतलब कि वो देखा ही नहीं जा रहा है। होता है ना कि यार एक हॉरर मूवी होती है यार, उसमें मुझे कभी डर नहीं लगता, लेकिन इस मूवी को जैसे स्टार्ट हुआ ना तो मुझे कहीं ना कहीं रेफरेंस पता था कि ये मूवी कहाँ जाने वाली है। और जब ये मूवी स्टार्ट हुई तो मैंने इसको देखना शुरू किया, तो एक कहीं ना कहीं मेरे अंदर डर था यार ये इंसान अब थोड़ी सी गलती करेगा और इसको बहुत ज्यादा मार पड़ने वाली है, और वैसा ही इसके अंदर होता है, मतलब एक डर का माहौल इसके अंदर होता है, वो देखा नहीं जा रहा था यार, इतना भयानक तरीके से उनको ट्रीट किया गया है और उन्होंने वो सहा है, इवन सहने के बाद वो इंसाफ के लिए आगे आए हैं। और सच कहें यार, एक सच्चाई के जो जीत होती है ना, जब ये दिखाया जाता है कि हाँ सच ही हमेशा जीतते हैं, वो चीज देखकर काफी ज्यादा खुशी भी मिलती है कि एटलीस्ट इंसानों को इंसाफ तो मिल रहा है। तो यही है इस मूवी की कहानी, जहां एक महिला हाईकोर्ट के द्वार पे आके इंसाफ की मतलब गुहार लगाती है, तो वहां पर उसकी हेल्प के लिए जो वकील है चंद्रू, जो वो वहां पर सामने आते हैं, तो वो कैसे दलीलें दे रहे हैं, कैसे उस व्यक्ति, उस लेडी को इंसाफ दिलाया जाता है, वो देखने में बहुत जबरदस्त लगता है और बहुत बढ़िया तरीके से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। सच में बहुत जबरदस्त जो दलीलें इसके अंदर दी जाती हैं, इवन इसके अंदर जिस तरीके की जो डिटेलिंग की गई है वो बहुत बढ़िया है। फॉर एग्जांपल हैबस कप जो रिट में आती है, वो रिट जब वो डालते हैं हाई कोर्ट के अंदर, वहां पर उस चीज को वो एक केरला हाई कोर्ट को कोट करते हैं, वहां पर एक एग्जाम्पल के तौर पे कोट किया जाता है। तो ये सब चीजें बहुत डिटेलिंग से की गई हैं, ऐसे ही नहीं है बस चक्की और डाल दी, नहीं, एक्चुअल में वो चीजें होती हैं। होता है ना कि एक दूसरे हाई कोर्ट का, मतलब कि तमिलनाडु का हाई कोर्ट है, वो केरला हाई कोर्ट की बात क्यों मानेगा, लेकिन वहां पर यह बात होती है कि अगर चाहें, अगर एक हाई कोर्ट चाहे तो दूसरे हाई कोर्ट के आदेश को वो मान सकते हैं। तो ये चीजें देखने में बहुत जबरदस्त लगता है और सच में ये मूवी देखकर काफी टाइम से चाह रहा था कि यार कुछ एक इंटेलेक्चुअल मूवी, बहुत जबरदस्त मूवी, जिसमें जो हमारे समाज की सच्चाई को दिखाया गया है वो सारी चीजें इसके अंदर देखने को मिलती हैं। अब इस चीज से कोई दोहराया नहीं है कि भारत के अंदर कास्टिज्म चलता है, वो बेशक चल रहा है, हाँ पहले के टाइम में बहुत ज्यादा था, अब कम हो रहा है, लेकिन आज भी बहुत सारे इलाकों के अंदर भेदभाव किया जाता है। इवन मैंने खुद देखा है भेदभाव होते हुए जिस तरीके से ट्रीट किया जाता है। तो अभी इस चीज को दूर होने में टाइम लगेगा, और इस चीज को दूर कैसे किया जा सकता है, शिक्षा और दूसरों को अवेयरनेस करना और समझाना कि इंसान को इंसान समझे, ये जाति ये सब चीजें इसके अंदर घुसेड़ देना ये लोगों को आपस में बांटती ही है। और सच में इस मूवी के अंदर जितनी भी चीजें जो दिखाई जाती है ना, कहीं कई बार तो ऐसा होता है कि अब आंखें बंद कर लो यार, ये नहीं देखा जाएगा, इतना गंदे तरीके से जो ट्रीट किया गया है।
और जिस तरीके की परफॉर्मेंस इसके अंदर दिखाई गई है ना, बहुत जबरदस्त उम्दा लेवल की कलाकारी है, बहुत बढ़िया कोर्ट रूम में जो, जो डिटेलिंग की गई है वो बहुत जबरदस्त है। सारी चीजें इतनी बढ़िया हमारे सामने खूबसूरती से हमारे सामने रखते हैं। और जो यहाँ पर जो वकील जो चंद्रू हैं वो एक बात जो बोलते हैं वो मुझे बड़ी पसंद आई कि एक ड्रामा में वो बैठे होते हैं, मतलब कि एक प्ले चल रहा होता है बच्चों का, वहां पर कहते हैं कि यार यहाँ पर बड़े बड़े नेता हैं वो दिखाई दे रहे हैं, मतलब महात्मा गांधी दिखाई दे रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू दिखाई दे रहे हैं, अंबेडकर क्यों नहीं दिखाई देते यहां पर? तो वो एक चीज वहां पर, और वास्तव में एक जेन्युइन उन्होंने एक जो सवाल है वो उठता वहां पे, मतलब उठाया है उन्होंने, एक्चुअल में वो चीज है। तो वो चीज देखकर लगता है कि यार हाँ, इसमें बहुत बढ़िया तरीके से चीजों को रिप्रेजेंट किया गया और वास्तव में पसंद आती है मूवी। और एक चीज जो है वो अपने दिमाग में बिठा के रखना है कि ये जो चीजें हैं वो रियल घटना के ऊपर है, ऐसा ही नहीं है 1995 के अंदर जैसे ट्रीट किया जा रहा था जनजाति को, जो ट्राइब्स हैं उनसे कैसे वो जो वहां पर उनकी बहादुरी के चर्चे हुआ करते थे, आज उन्हीं को उन्हीं के गांव में नहीं रहने दिया जा रहा, तो कितनी ज्यादा एक दुखदाई उनके लिए मतलब परिस्थिति हो गई है, वो वहां पर रह नहीं पा रहे हैं। तो ये सब चीजें इतना खुल के हमारे सामने ये मूवी बहुत बखूबी से रखती है और वास्तव में मैं तो रिकमेंडेड करूं कि आप लोगों को ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। और सच्ची घटनाओं पर तो है ही, जो ये इसमें वकील जो चंद्रू है लास्ट के अंदर इसमें दिखाया भी जाता है कि कैसे उन्होंने ह्यूमंस के लिए, मतलब कि जो मानवता के लिए जो केस लड़ा उसके लिए एक रुपया भी उन्होंने चार्ज नहीं किया। और जब वो हाई कोर्ट के जज के रूप में रिटायर हुए तो उन्होंने बहुत सारे जो लैंडमार्क डिसीजन दिए थे। तो ये सच में वाकई में देखने वाली मूवी और मैं डेफिनेटली आप लोगों को रिकमेंडेड करने वाला हूं कि जाकर ये देखो। और साथ ही साथ ये अवेयरनेस होने की भी जरूरत है। हम एक तरीके से कहते हैं कि हमारा देश बहुत ज्यादा अच्छा है, इसमें विविधताएं हैं, वास्तव में है, विविधताओं में एकता है। और इस इस चीज को भी नकारा नहीं जा सकता कि हमारे देश के अंदर कास्टिज्म है, उसके अंदर बुराइयां भी हैं, लोगों के साथ भेदभाव हो रहा है, उसे दूर किया जाना चाहिए। आंख बंद करने से वो चीजें दूर नहीं हो जाती या वो चीजें खत्म नहीं हो जाती हैं, उसका सामना करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा टेन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसे लगी। अगर नहीं देखी तो अभी जाकर देखो, अमेज़न के ऊपर आप लोगों को ये मूवी मिल जाएगी। बहुत जबरदस्त है, हिंदी डबिंग में है, अच्छी कलाकारी है सबकी, बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया गया है, डायरेक्शन बहुत बढ़िया है, मतलब देखने में गूज़बम्प आ जाते हैं, बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।